हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चानल साइबोटेक केमपस नवादा आज की इस सेकेंड वीडियो में जो की पेरॉल का सेकेंड वीडियो हम लोग सीखेंगे टैली प्राइम के अंदर पेरॉल मैनेजमेंट सेक्शन के अंदर कैसे आप यून कर सकते हैं किसी कंपणी के लिए कैसे हम लोग उसके अंदर इंप्लाइज का ग्रूप बना सकते हैं और कैसे इंप्लाइज बना सकते हैं तो आईए सबसे बहले हम लोग सीखते हैं कि कैसे हम लोग क्रेट कर सकते हैं प्रोडक्शन या अटेंडेंस टाइप्स देखें यहा यहां पर मेरे सामने यह सारा section accounting master का inventory masters का और payroll masters का आज आ चुका है यहां हम लोगों ने अल्रेड़ी imply गूप बनाया था पिछले वीडियो में और imply बनाया था आज सबसे परहले आटेड्नेंस अप्रोडक्शन टाइप सीखने जा रहे हैं तो यहां से attendance attendance oblique production type जो option है इसको आपको select करके interface करना है. जैसे ही आप interface करोगे देखको यहां पर attendance oblique production type creation का dialog box आ गया. अभी यहां पर लीजब भी काम करता है तो उसका एक आपको बनाना है present जैसे ही आप present बनाओगा है वो कितना दिन present है यह आपको अच्छली देखना है तो यहां प्रेजंट आपने बनाया यह अंडर आपका प्रैमरी चला जाएगा देखो यहां पर चार आप्शन्स आपके सामने है एक है अटेंडेंडेंस विथ पे या लिव विथ पे ये वैसा वैसे जगों पर यूज करना है जहां पर स्टाफ को इंप्लाईज को आपको पेमेंट के साथ उसका अटेंडेंस बनेगा या अगर वो छुट्टी पे भी है तो उसको पेमेंट मिलेगा तो यह जो प्रेजंट है ना यह अटेंडेंस अबलिक लिव विथ पे में जाएगा ओके प्रेट टाइप यहां पे डेज है अभी एक आप बना लो पेड लिपस यह वैसे वैसी छुट्टी है जिसके लिए इंप्लाई को एक्चुली पेमेंट मिलेगा उसका पेमेंट कटेगा नहीं तो यहां पे अटेंडेंस अबलिक लिव विथ पे यह आपको सेलेक कर लेना है यह भी प्रेट टाइप इसका डेज जाएगा अभी एक आप पनालो अपसेंट यह देखो अपसेंट यह है यह लिव विदाउट पे है जितने दिन भी इंप्लाई अपसेंट रहेगा उसका पेमेंट उसको नहीं मिलेगा तो य we live without payment जाएगा इसी ढग से अगर आपके ओर्गनाज़शन में का कॉंसेट है तो ओवर टाइम या तो अगर नमबर ओफ आवर्सकी हिसाब से आप प्राइम चला गया यहां पर इसके लिए आपको प्रोड़क्शन सेलेक करना है ठीक है ओवर टाइम के लिए प्रोड़क्शन आप जैसी सेलेक करोगो देखो आपके सामने यूनिट्स का एक छोटा सा ओप्शन आये यहां पे आपने यूनिट बनाया नहीं तो अल्ट सी आप कीबोर से प्रेस करो और यहां सपोज आपने डा हो तो देखो यहां लिस्ट आप आई क्यू यू क्यू सी में जो है ना यह चारेस न्यू यू किसी आ रहा है आप चाहो तो बना भी सकतो या फिर आप नॉट अपलेकेबल करके निकल जाओ ओके अभी आपने यह ओवर टाइम भी बना लिया अब हम लोग देखना चाहते है कि कौन कॉन सा अटेंडेंस है प्रोडेक्षन टाइप हम लोगों ने बनाया तो देखो गेटवेवे अव स्टैली में वापस आना है अल्टर में आना है और यहां से आपको चले आना है अटेंडेंडेंड अउब्लीक बर्दक्शन टाइप में आप यहां इसको सबैक करके इंटरप्रेस करो देखो यहां पर आपने चार अलग-अलग अटेटनेंस अबलिक प्रोडक्शन टाइम्स पनाया है एक है अपसेंट का एक है ओवर टाइम का एक है पेडलिफ्स का और एक है आपका प्रजेंट का ठीक है आप चाहो तो यहां से भी अगर आपका कुछ पर दो सबसे बेसिक चीज है ना बेसिक सेवरी अभी बेसिक सैवरी जो है यहां पर आपके सामनी इतने सारी ओप्षन से यह जैसे अब लोग आगे इस सिरीज में बढ़ेंगे हम लोग हर एक ओप्षन को जानेंगे अभी बेसिक सैनली पहले च्छोटा सा इक इंट्रो दे जो भी पेमेंट है जो इंप्लाइ कामाई है उसको आपको अर्णिंग फॉर इंप्लाइज में देना है वैसा सितनी अफ़ी लिए अगर वह व्याज बनाओ सब्सक्राइब के लिए तो मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा वैसा पेहिट जाता है जो इंप्लाइब ने आपके कंपनी से या एज लोन लिया हो या फिर एज़र एडवांस लिया हो इसी तरह से लेकिन यहां पर बेसिक साले जो है वह कहां जाएगी अर्निंग फोर इंप् इंट्रप्रेस करो यहां एक चीज़ और मैं देखो यहां पर अगर आप चाहते हो जो आपने इंडिक स्पेंस किया तो यहां पर आप अपना गृप भी बना सकते बहुत ध्यान से समयाँ आप चाहते हो कि जितना भी वैसा ग्रूप से रिलेटर है उसके लिए यहां पर सेलरी आया तो आप यहां से क्रियेट कर लो और यहां पर आप लिख लो सेलरी यह आपका चला जाए रहा इंडिक स्पेंस में ओके और यहां पर ग्रूप बिहेवस लाई का सब लेजर नो य यह सब करते हैं यहां से मेथर्ड और टुए लोकेट इसको फिलाल करो यस तो आप यहां से देखो यह आपने सेलरी डाल दिया यह ऐसा भी आप कर सकते हो अब यहां पर देखो कैल्कुलेशन टाइप में आपके सामने पांच अलग अलग अप्शन आ रहे हैं एक है एक है आपको फर्मूला फीड करना हो कि अगर इतना से इतना के बीच में अमाउंट है तो इतना परसेंट होना चाहिए ऐसा कुछ अगर फीड करना है तो आप as computed value कर सकते हो as user defined value का selection आप वहां पर करोगे जहां पर एक fix value आपको डाल देना जो user डालेगा जो आपका imply बोलेगा कि इतना पैसा इस पर्टिकुलर हेड में डाल दो flat rate यह आप दे सकते हो flat rate month wise जो basic salary है अगर flat rate में देते हो उसका वहां पर कोई अपसेंट आप प्रसेंट का सिच्वेशन नहीं है तो लेकिन अगर आप attendance wise देते हो तो on attendance देना है overtime वगर on production wise देते हो तो आप on production करना तो यहां पर मैं on attendance करता हूँ चुकि basic salary on attendance है मिलती है अब यहां पर देखो जैसे ही मैंने on attendance select किया तो यहां attendance oblique leave with paid option आ गया तो यह normally जितना दिन present होगा वो आपको देना है अब आपका जो calculation period है basic का वो day में बनेगा या fortnight से बनेगा या months में या weeks में तो भई बहुत जगों पर days में बनता है बहुत जगों पर fortnight से बनता है बहुत जगों पर months से बनता है और बहुत जगों पर weeks में बनता है तो यह तो situation situation से vary कर जाता है यहां पर मैं साइमेजिन कर रहा हूं कि basic solution वह month में ही हम लोगों को देना है तो चलो month मैंने select कर लिया अब यहां पर again आपके सामने आ रहा है कि basis of calculation क्या है per day का तो भई यहां पर भी तीन option है एक है आपका as per calendar period जिस month का आप payment कर रहे तो calendar में उस मन्त में जतना दिन है उसके हिसाब से चलेगा user define में आप चाहो तो अपने हिसाब से आप define कर सकते हो और कितना कि एक मंत में कितना दिन आप select करना चाहते हो और user इसको आपने से लिए और यहां से कंट्रोल यह आपकी होगी बेसिक से अभी देखो यहां पर चाहते हो डिये तो डिये यह यह आपका अर्निक फोर इंप्लाइज ही होगा फिक्स होगा यहां से आपको इन्डियक्ट एक्सेज में डाल देना है जी यहां पर पूछ रहा है की पेस्लिक में क्या आना चिह अगर हाँ तो आपेसे ही रहने तो लेकिन मैंक़् आ रहा हूं कि इसका फुल फाम आंए पेस्लिप में डियेनस हलावन्स सेल अलंवियक्ण किया अब यह को डियेक्र ढल़्ावन्स है यह AS 10% current earning total का मिलेगा as a DA, लेकिन अगर 10,000 से 20,000 के बीच में होगा, तो उसको 15% मिलेगा, 20 से 30 के बीच में अगर आता है, तो उसको 18% मिलेगा, और 30 से एबव के case में उसको 20% मिलेगा, आप चाहो तो यहाँ पे, मैंने 4% डाला है, अलग-अलग slab के हिसाब से, अलग-अलग condition के ह साथ से आप चाहो अगर, तो फिर यहाँ पे कम या ज्यादा भी कर सकते हो, ठीक है, चलो यह हम लोगों ने कर लिया, उसी ढंग से अभी HRA, देखो HRA, earning for employees है, fix होगा, indirect expenses में ही जाएगा, affect करेगा net salary को, बिलगुल करेगा, यहाँ पे HRA आप देना चाहते हो, तो आप यहा यहाँ पे house rent allowance select कर लो, अब यह भी आपका, as computed value अगर आप चाहते हो, तो as computed value देदो, या अगर आप चाहते हो कि नहीं, flat rate, तो flat rate नहीं होता है, as computed value डालना है, और यहाँ on current earning total, और यहाँ पे आप यहाँ पे भी multiple rates fix कर सकते हो, जैसे आपने DA में किया है, अगर ऐसा करना हो का, तो वो तो मैंने DM बताया ही है, लेकिन अगर आपकी company की policy है, कि जो भी staff है, उसको 25% HRM मिल जाता है, उसके current earning total का, तो यहाँ पे एक ही fix डाल दो, कि भाई percentage 25% HRM मिलेगा, इसी डंग से आप अगर चाहो, तो over time का भी बना सकते हो, कि over time आपके employee ने कितने समय के लिए किय तो यहाँ पे earning for implies low, over time के लिए भी fix होता है, under indirect expenses जाएगा, over time का नाम pay slip पे over time ही आना चाहिए, ओके, यह देखो on production होगा, चुकि ही, दो situation में काम होता है, देखो, या तो आपने किसी imply को रखा है, कि वही वो कोई product बनाता है, जितना piece बनाता है, आप उसका rate fix कर देते होग उस हिसाब से उसको payment कर देना है, उस case में भी यह over time वाला concept काम आएगा, या फिर आप कहाँ जो imply है, उसका ऐसे job, suppose कि 8 घंटा है, या 10 घंटा है, और किसी staff के नहीं आने के वज़ए से वो 2 घंटा extra काम करता है, तो फिर 2 घंटे का उसको extra payment मिलेगा, that is called overtime, तो यहाँ on production ले और यह आपने ऐसे बना लिया, अब आप चाहते हो कि हम लोगों ने कौन कौन सा pay head बनाया है, अगर यह देखना है, आप अल्टर में आओ, यहाँ से आप pay heads में आजाओ, payroll master section में, और देखो यहाँ पे आपने 4 अलग-अलग pay heads बनाया है, एक है basic salary, दूसरा है DA, तीसरा है HR यहाँ से आप चाहो, तो नया pay head जो छूट गया हो, अगर आप बना सकते हो, अल्टर में भी आके, और आप चाहो, तो यहाँ से आप अल्टरेशन भी कर सकते हो, तो इस तरह से आज की इस वीडियो में हम लोगों ने सीखा, कि कैसे हम लोग टैली प्राइम के अंदर payroll masters के जरिए attendance या production type बना सकते हैं, कैसे unit work के लिए बना सकते हैं, कैसे pay heads बना सकते हैं, अगर इससे पहले वाले वीडियो को आप लोगों ने देखा होगा, तो आप लोगों ने जाना होगा कि कैसे imply का groups बनता है, कैसे implies बनता है, तो उमीद करता हूँ कि इन दोनों वीडियो को देखने के बाद, अब आप लोग भी tally prime में, imply group बना सकोगे, imply भी बना सकोगे, attendance या production type बना सकोगे, pay head बना सकोगे, units भी बना सकोगे, अगर आप लोग चाहते हो, कि आगे आने वाले वीडियो को भी आप लोग देखें, on time, आप लोगों को notification मिल जाए, तो आप अपने य देख पाए, ये आज का जो ये वीडियो था, ये second वीडियो था, उमीद करता हूँ आप लोगों ने first वीडियो भी देखा, और अगर नहीं देखा है, तो first वीडियो भी जाकर के देख ले, ताकि base जो है, वो मजबूत हो जाए, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद ये, thanks, thanks a lot.